हम पढ़ रहे थे वर्ल्ड वॉर के बारे में, Second World War के बारे में, जो कि वर्ल्ड हिस्ट्री का एक टॉपिक है। Second World War 1939 से लेकर 1945 तक हुआ था। इसमें यूरोप के और पूरी दुनिया के देशों ने बहुत ही बढ़ चढ़ के भाग लिया था, क्योंकि पूरा विश्व इस युद्ध के अंदर दो गुटों में विभक्त हो गया था, दो गुटों में डिवाइड हो गया था। <clears throat> इसको करने से पहले आज हम देखने वाले हैं विश्व युद्ध से विनाश। विश्व युद्ध से जो भी विश्व युद्ध हुआ था Second World War, उससे क्या-क्या विनाश हुआ था, किन-किन चीज़ों का विनाश हुआ था, इसके बारे में जानने से पहले जान लेते हैं कि हमने अभी तक क्या-क्या कर चुके हैं, अभी तक क्या-क्या किया है। हमने Second World War के जो इंट्रोडक्शन था वो हो चुका है। इसके बाद रीजंस क्या-क्या थे इसके, ये भी हो चुका है। युद्ध की प्रमुख घटनाएं, इसके पार्ट थे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये भी हो चुका है। आज का जो वीडियो रहेगा हमारा, युद्ध से जो विनाश हुआ था इसके बारे में बात करेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये युद्ध बहुत ही ज़्यादा भयंकर था और बहुत ज़्यादा विनाशकारी था। इतना नुकसान हुआ था इसमें जिसकी कल्पना तक नहीं की जा सकती, सिर्फ अंदाज़ा लगाया गया था, इसको पूरी तरह से नहीं बताया जा सकता कि इतना विनाश हुआ था, इतना नुकसान हुआ था, किसकी विजय हुई थी, किसकी हार हुई थी। एक बात बहुत ज़रूरी है जो कि सभी को समझनी चाहिए कि युद्ध कभी नहीं होने चाहिए और युद्ध से किसी का भला नहीं होता। युद्ध किसी के लिए अच्छा नहीं हो सकता। युद्ध से हमेशा विनाश होता है, चाहे वो जीता हुआ हो चाहे वो हारा हुआ हो। जो हारेगा उसको भी बहुत ज़्यादा नुकसान होगा और वो जीता हुआ जो भी होगा उसको भी बराबर नुकसान होता है। युद्ध में विजय नहीं होती किसी की, याद रखना इस बात को। युद्ध में किसी की विजय नहीं होती, युद्ध में जिसकी विजय होती है उसका भी पूरा नुकसान होता है। और इसमें मरता कौन है? सबसे ज़्यादा मरता है आम नागरिक, जिसका कोई मतलब ही नहीं है दुनियादारी से, जिसकी कोई लड़ाई नहीं है किसी से। इसमें मरता आम नागरिक है जिसका कोई सरोकार नहीं है किसी से। तो युद्ध किसी के लिए भी अच्छा नहीं है, युद्ध कभी नहीं होने चाहिए। हमेशा ये कोशिश होनी चाहिए कि युद्ध कम से कम हो, ना हो तो ज़्यादा बेहतर है। फिर भी हुआ, देख लेते हैं वर्ल्ड वॉर सेकंड को थोड़ा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, क्योंकि जो स्टूडेंट पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो को तो उनके लिए जानना जरूरी है कि इसमें हुआ क्या था। बाकी अगर आप इसको पूरी सीरीज को इस तरह से इसको देखेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। फिर भी कोशिश की जाएगी कि यहाँ भी जो भी पढ़ाई कर रहे हैं, जो भी हम बताना चाहते हैं उसको सही से बता दें। इसमें क्या था, second world war, second world war में दो शक्तियाँ थी, दो गुट थे, एक एक्सिस पावर, एक अलाइड पावर। एक्सिस पावर को धुरी राष्ट्र कहा जाता था और जो अलाइड पावर था उनको मित्र राष्ट्र कहा जाता था। मित्र राष्ट्र, राष्ट्र जो थे वो पूंजीवादी देश थे, लोकतांत्रिक देश, और एक्सिस पावर जो थे जो धुरी राष्ट्र थे वो अधिनायकवादी देश थे, मतलब निरंकुशवादी, जिनमें तानाशाही थी, जो कि एक ही राजा या एक ही पार्टी के शासन में विश्वास करते थे। इसमें जो थे अलाइड पावर, जो मित्र देश थे, मित्र राष्ट्र थे, उसमें थे ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, यूएसए और इसके छोटे मोटे देश जो इसमें शामिल होना चाहते थे, इनको किसी भी तरह से जो सपोर्ट कर रहे थे, चाहे प्रत्यक्ष रूप से हो चाहे अप्रत्यक्ष रूप से। और इसमें थे धुरी राष्ट्र में Germany, Japan, Italy, Bulgaria, Romania वगैरह छोटे मोटे देश, जो कि ये इंपॉर्टेंट थे, इसको मैंने यहाँ पे लिख चुका हूँ। ये देशों में आपस में इतना भयंकर लड़ाई हुआ जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते। इसका जननी थी, इस युद्ध की जननी थी प्रथम विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध की वजह से जो परिस्थितियाँ निकल के आई, जो भी परिस्थितियाँ बनी, उन्हीं की वजह से दूसरा विश्व युद्ध हुआ था। इसके बारे में हम पूरी तरह से पढ़ा चुके हैं। आप चाहें तो वर्ल्ड हिस्ट्री का हमारा सभी टॉपिक आप आराम से देख सकते हैं। तो अभी देखते हैं इसमें विनाश, इतना विनाश हुआ था कि आप सोच भी नहीं सकते। इसके बारे में बात करते हैं। युद्ध से विनाश, पहला पॉइंट है सर्वाधिक भयंकर एवं विनाशकारी। अब तक का उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक, इससे पहले या इससे बाद तक अभी तक देखते हैं तो ये सबसे ज़्यादा भयंकर युद्ध था, सबसे ज़्यादा विनाश हुआ था इसमें विश्व में। इतना विनाश किसी भी युद्ध में नहीं हो पाया था अभी तक। Germany, Germany की 10% संख्या, जनसंख्या, Germany और रूस की 10% संख्या इसमें मौत के घाट उतार दी गई थी। इतना भयंकर युद्ध हुआ था इसमें कि इसकी 10% जितनी भी संख्या, जनसंख्या थी उस समय इन देशों की, उसकी 10% संख्या कम हो गई थी, मृत्यु का शिकार हो गई थी। इतना भयंकर युद्ध हुआ था। आप सोच सकते हैं कि किसी भी देश की 10% संख्या ऐसी खत्म हो जाए युद्ध में तो उसकी बाकी जनसंख्या कितनी बची होगी, सोचने वाली बात है। इसमें कहा जाता है कि इस युद्ध के अंदर लगभग 5 से लेकर 7 करोड़ लोग मृत्यु का शिकार हो गए थे। अब आप सोच सकते हैं, अभी हम 20वीं सदी में हैं, 21वीं सदी में, आज भी बहुत सारे सैकड़ों देश ऐसे हैं, सैकड़ों देश ऐसे हैं जिनकी पूरी जनसंख्या 1 करोड़ तक नहीं है, 5 करोड़ की तो बात ही अलग। ऐसे ऐसे देश हैं जिनकी जनसंख्या अभी भी 5 करोड़ भी नहीं है, ना 1 करोड़ भी है। सैकड़ों देश ऐसे हैं। लेकिन आप सोचिए उन्नीस सौ उनतालीस में इस युद्ध के अंदर 5 से 7 करोड़ लोग मौत का शिकार बन गए थे। इस युद्ध के अंदर भयंकर मृत्यु का तांडव किया जा रहा था, कोई किसी को भी मार दे रहा था, लाशें ऐसी बिखरी पड़ी थी, कोई उठाने वाला पैदा नहीं था उसे। पूरा यूरोप युद्ध की आग में चल रहा था।
और युद्ध भी इसी का बनाया हुआ था, क्योंकि जो इनकी जो लालसा थी ना, जो इच्छाएं सभी को जीतने की, पूरे विश्व को जीतने की, पूरे विश्व पे कब्जा करने की, इन्हीं की ये लालसाओं ने इसको युद्ध में झोंक दिया। इसलिए कोशिश करनी चाहिए जो है उसी के हिसाब से चलना चाहिए। हाँ, इस तरह से काम मत कीजिए कि आपको युद्ध में जाना पड़े। खूब विकास कीजिए जितना हो सकता है, आगे तक जाइए जितना आगे तक जा सकते हैं, लेकिन ऐसी परिस्थितियां नहीं होनी चाहिए जिससे कि सब कुछ खत्म हो जाए। आगे है फांसीवादी बर्बरता। हिटलर, जर्मनी का जो तानाशाह था हिटलर, Germany Italy और जापान को सम्मिलित रूप से फांसीवादी देश कहा जाता है, तानाशाही देश कहा जाता है। इसमें जो जर्मनी था, जर्मनी जो है, जर्मनी का जो तानाशाह था हिटलर, ये सबसे क्रूर तानाशाह कहा जाता है इसको अभी तक। इसका नाम भी काफ़ी फेमस है। ये यहूदियों से बहुत ज़्यादा नफरत करता था, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध में जो हार हुई थी उसका बहुत बड़ा जिम्मेदार वो यहूदियों को मानता था, और सभी तरह की जो भी परेशानियां आई थी जर्मनी पे, उन सभी का कारण वो यहूदियों को मानता था। इसका एक ही मोटिव था कि सभी जगह से, पूरे विश्व में से यहूदियों को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया जाए। आप सोच भी नहीं सकते कैसी महत्वाकांक्षा थी। इतना भयंकर युद्ध हुआ था, और जो भी इनके देश में थे और जो भी दूसरे देशों में थे जहाँ पे इसने आक्रमण किया था, जिन देशों को जीता था वहाँ जर्मनी ने, उन देशों में जितने भी यहूदी थे उन सभी को यातना शिविरों में भेज दिया गया था। और कहा जाता है कि लगभग बीस लाख, बीस लाख यहूदियों को इनके यातना शिविरों में मौत के घाट उतार दिया गया था। 20 लाख से ज़्यादा। पोलैंड में अकेले, पोलैंड में अकेले 40 लाख लोगों को, 40 लाख लोगों को यातना शिविरों में मौत के घाट उतार दिया गया था। कहा जाता है कि वो यातना शिविर नहीं थे, वो मौत के शिविर, शिविर थे। आप सोच सकते हैं कि ये बर्बरता कैसी होगी, कि किस तरह से लोगों को मारा जा रहा था। नाजीवाद, नाजीवादी बर्बरता आप देख सकते हैं। नाजियों ने इन शिविरों के अंदर लगभग एक करोड़ लोगों को, लगभग एक करोड़ लोगों को मौत के घाट उतार दिया था, जिसमें दूसरे देशों के सैनिक और यहूदी शामिल थे। इसमें फांसीवादियों ने भी काफ़ी उत्पात मचाया था। इन्होंने भी अपने यातना शिविरों में बहुत सारे जो दूसरे देशों के सैनिक थे, लोग थे, उन सभी को मार डाला था। आगे यहूदी, कहा जाता है कि जो जर्मनी था उसने इतने भयंकर आक्रमण किए थे यूरोप पर, जहाँ पर यहूदी थे वहाँ पर कम से कम साठ लाख यहूदियों को मौत के घाट उतार दिया था। और ये जनसंख्या जो है, ये जो जनसंख्या है 60 लाख, वो यहूदियों के जो टोटल यहूदी थे उसका 75% थे। जितने भी विश्व में यहूदी थे उनका 75% 60 लाख लोग आते थे। 60 लाख लोगों को जो यहूदी थे उनको मौत के घाट उतार दिया गया था नाजियों के द्वारा। नाजी हिटलर की पार्टी थी। आगे देख लेते हैं हवाई हमले। इसमें इतने ज़्यादा हवाई हमले किए गए थे जिसकी कोई लिमिट नहीं थी। देख लेते हैं ब्रिटेन द्वारा जर्मनी पर आक्रमण, हवाई हमले किए गए जिसमें लाखों बम लाखों बम गिरा दिए गए थे उसके शहर पर। जर्मनी के शहरों पर लाखों बम गिराए गए थे, जिसमें जर्मनी के लगभग एक लाख पैंतीस हजार लोग मौत के शिकार हो गए थे। इतना ज़्यादा भयंकर युद्ध हुआ था। इसका रीजन था जर्मनी भी इन देशों पर बहुत ज़्यादा बमबारी कर रहा था। इसके जवाब में ब्रिटेन और मित्र राष्ट्रों ने, अकेले ब्रिटेन ने ही इसके शहरों पर बमबारी की, लाखों बम गिरा दिए गए, जिसमें कि एक लाख पैंतीस हजार लोग उसी समय मर गए और आने वाले समय में पता नहीं कितने लोग मरे। आगे जापान द्वारा यूएसए पर अटैक। जापान ने बहुत तगड़ा हमला किया था 7 दिसंबर 1941 को। जापान ने 7 दिसंबर 1941 को यूएसए के नौसैनिक अड्डे पर, जिसका नाम था पर्ल हार्बर, 7 दिसंबर 1941 को भयंकर अटैक किया था, जिसमें यूएसए की लगभग आधी सामुद्रिक शक्ति उसी दिन खत्म कर दी थी, जिससे विवश होकर यूएसए अमेरिका अगले दिन 8 अप्रैल को ही, 8 दिसंबर, 8 दिसंबर को ही जापान के खिलाफ युद्ध में कूद पड़ा था। ये अटैक इतने भयंकर थे जिनकी कल्पना तक नहीं की जा सकती। पूरे जितने भी पानी के जहाज थे सबको तहस नहस कर दिया था। जहां भी बम गिरे, जैसे भी गिरे, पता नहीं कितने लोग मारे गए इसमें। युद्ध में इस तरह की खून की होलियां खेली गई, ये समझ लीजिए। और इनमें सबसे ज़्यादा बर्बरता दिखाई थी जर्मनी ने। जर्मनी ने लोगों को ऐसे काट डाला जो आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि पूरी तरह से खुला छोड़ दिया था हिटलर ने अपने सैनिकों को। आगे है।
परमाणु हमला, जरूरत नहीं थी परमाणु हमले की, फिर भी किया गया। Germany Italy, ये सभी देश और जो भी छोटे मोटे देश थे, जो धुरी राष्ट्रों के तो जो सहयोगी देश थे, वो लगभग सभी हार चुके थे। अकेला जापान बचा था। अगर ये चाहते तो बिना परमाणु हमले के भी उसको हरा सकते थे, ब्रिटेन और यूएसए, लेकिन नहीं, अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए इन्होंने जापान पर अटैक कर दिया। छः दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस, छः दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को और 9 दिसंबर 1945 को इसके दो शहरों पर परमाणु बम गिराए गए। एक यूरेनियम बम था और एक प्लूटोनियम बम था। एक का नाम था, जो पहला था लिटिल बॉय, और दूसरे का नाम था फैटमैन। ये इतने भयंकर विनाशक थे जिनकी हम कल्पना तक नहीं कर सकते। 3,20,000 लोग उसी दिन मौत के शिकार हो गए। तीन लाख बीस हजार, तीन लाख बीस हजार लोग उसी दिन मौत के शिकार हो गए और आने वाले समय में बहुत भयंकर बीमारियों से मरते चले गए। इसका एक रीजन था, रीजन था पर्ल हार्बर। ये अपना बदला भी लेना चाहता था। जापान ने जो यूएसए पर अटैक किया था पर्ल हार्बर पर 7 दिसंबर 1941 को, यूएसए इससे बहुत ज़्यादा खफा था। और दूसरा, वो रूस को बढ़ता हुआ देख रहा था, तो वो सोच रहा था कि कहीं रूस इतना ज़्यादा ना बढ़ जाए कि मेरी जो भी मान मर्यादा है, प्रतिष्ठा है, वो बहुत नीचे लेवल पे आ जाए। वो अपने आप को बहुत ज़्यादा ऊपर ले जाना चाहता था। उसके लिए लोगों को मौत के घाट उतार दिया अमेरिका ने। उस समय उनतालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस की बात चल रही है। मारना आसान है लोगों को, बचाना बड़ा मुश्किल है। आगे देख लेते हैं धन का विनाश। इसमें इतना धन का विनाश हुआ था जो आज तक किसी ने कल्पना तक नहीं की थी। इसमें इतना ज़्यादा धन का विनाश हुआ था। देख लेते हैं कितना हुआ था। कहा जाता है टोटल 1.4 ट्रिलियन, लगभग 1.4 ट्रिलियन डॉलर का विनाश इसमें हुआ था। ये तो एक अंदाजा है, आगे पता नहीं कितना हुआ था। अब आप सोच सकते हैं कि जिस और इस युद्ध से मिला क्या, कुछ भी नहीं मिला। जो, जो देश जीते थे वो भी बर्बाद हो गए थे, बर्बाद थे वो। ब्रिटेन, फ्रांस, इटली, Germany हारे हुए जीते हुए सभी बर्बाद। यूएसए।
यूएसए का जो खर्च, इसमें जो भी पैसा खर्च हुआ था, जो भी धन गया था, वो उसकी जीडीपी का लगभग 36% था। अब जीडीपी का इतना बड़ा हिस्सा आप युद्ध में ही झोंक दोगे तो आप लोगों के लिए क्या करोगे? क्या भला हुआ इससे? किसका भला हुआ? किसी का भला नहीं हुआ। इसलिए युद्ध किसी के लिए अच्छा नहीं होता, युद्ध नहीं होने चाहिए। देख लेते हैं और क्या-क्या खर्चा हुआ, किसका क्या-क्या पैसा किसका और कितनी ज़्यादा धनराशि लगी इसमें। यूएसए 270 बिलियन डॉलर, Germany यूएसए, यूएसए का 340 बिलियन डॉलर, Germany का 270 बिलियन डॉलर, रूस का सोवियत संघ का एक सौ बानवे बिलियन, बिलियन डॉलर, चाइना एक सौ नब्बे बिलियन डॉलर, यूनाइटेड किंगडम 120 बिलियन डॉलर। इतना भयंकर युद्ध था जिसमें कि पैसे की तो कोई वैल्यू ही नहीं थी। इस ये अनुमान युद्ध के बाद लगाए गए थे। अब आप सोच सकते हैं इतना ज़्यादा पैसा अगर युद्ध में ख़त्म होता हो रहा है, अगर यही पैसा किसी विकास कार्य में लगा दिया होता, पूरा विश्व आज विकसित हो गया होता। तो यही है, युद्ध नहीं होने चाहिए। ये था भयंकर विनाश।